हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Divyajit Gk के इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम Rajasthan Gk के 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, कंपनी बाग कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है अलवर में। यह अलवर शहर के बीचों बीच यह पार्क बना हुआ है और यह इस शहर का सबसे बड़ा पार्क है। इस पार्क को राजा शिवदान सिंह ने 1868 में बनवाया था और किसी ज़माने में यह एक शहर की एकमात्र बेहतरीन जगह पुरजन बिहार के नाम से जानी जाती थी। इसी पार्क के बीच शिमला के नाम से राजा मंगल सिंह ने समर हाउस बनवाया था, जिसमें शहर का तापमान चाहे जो हो, लेकिन इस समर हाउस का तापमान 10 डिग्री के आसपास होता था। यह धरातल से 50 फीट की गहराई पर बनाया गया है और इसको इस तरीके से बनाया गया है कि इसमें बारिश का पानी भी एकत्रित नहीं हो पाता है। अभी वर्तमान में इसकी देखभाल अर्बन इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट यानी यूआईटी देखभाल करती है। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, अलवर का साक्षरता में राज्य में कौन सा स्थान है? तो इसका आंसर है पांचवा। भारत में जनगणना हर 10 साल में होती है, तो पिछली बार 2011 में हुई थी और इस बार कोरोना के चलते यह संभव नहीं हो पाई। तो 2011 के अनुसार राजस्थान का सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला जो रहा है वो है कोटा पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे रहा है जयपुर, तीसरे पे झुंझुनू, चौथे पे सीकर और पांचवें पे अलवर। राजस्थान का सबसे कम साक्षरता वाला जिला है जालौर। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, प्रथम रेलगाड़ी बांदीकुई से आगरा फोर्ट के मध्य कब चलाई गई? तो इसका आंसर है 1874 में। तो 1874 में राजस्थान में पहली ट्रेन चलाई गई थी आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच। और यहीं हमारे देश की बात करें तो देश की पहली ट्रेन चलाई गई थी 16 अप्रैल 1853 को मुंबई से थाने के बीच, और यह करीब 34 किलोमीटर की दूरी तय की गई थी। और इसको चलाने के लिए भाप के इंजन का इस्तेमाल किया गया था, जिससे ब्रिटेन से 3 इंजन मंगवाए थे जिनके नेम थे सुल्तान, सिंधु एंड साहिब। और यह जो ट्रेन स्थापित की गई थी यह कोलकाता की एक company Great Indian Peninsular Railway Company के द्वारा स्थापित की गई थी। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, जीण माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है रेवासा। तो यह रेवासा सीकर जिले में आता है। जीण माता का मंदिर अरावली पहाड़ियों में स्थित है और जीण माता को माँ दुर्गा की अवतार माना जाता है। इनके मंदिर को शक्तिपीठ के रूप में जाना जाता है। इस मंदिर के निर्माण का सही समय पता नहीं है, पर यह पांडवों के काल का माना जाता है। और जीण माता के मंदिर में भक्त पूजा अर्चना के लिए पूरे साल आते हैं और नवरात्रि के त्यौहार पर विशेष पूजा की व्यवस्था की जाती है। जीण माता शेखावाटी राजपूत, जींगरा, मीणा और बनियों की कुलदेवी मानी जाती है।
हमारा पांचवा क्वेश्चन है, सरिस्का अभ्यारण्य में बाघ परियोजना की शुरुआत कब की गई? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ उन्यासी को। तो प्रोजेक्ट टाइगर के तहत हमारे भारत में टाइगर रिजर्व्स बनाए जाते हैं एनटीसीए के द्वारा। इसकी फुल फॉर्म है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा। तो हाल ही में राजस्थान में अब तक चार टाइगर रिजर्व्स हैं, जिनमें से है रणथंभौर बाघ अभ्यारण्य जो कि सवाई माधोपुर में है, सरिस्का अभ्यारण्य जो कि अलवर में है, मुकुंदरा हिल्स जो कि कोटा झालावाड़ में आता है और रामगढ़ विषधारी ये आता है बूंदी में। और जो पांचवा टाइगर रिजर्व है उसको कुंभलगढ़ अभ्यारण्य को पांचवा टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी दे दी गई है, जो कि उदयपुर, पाली, राजसमंद और सिरोही चार जिलों में इसका क्षेत्र फैला हुआ होगा। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के अनुसार भारत में अब तक बावन टाइगर रिजर्व्स हैं। 2021 में रामगढ़ विषधारी को भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। यही भारत में सबसे ज़्यादा बाघों की संख्या मध्य प्रदेश में है। हमारा छठवां क्वेश्चन है, गीदड़ लोक नृत्य कहाँ का प्रचलित है? तो इसका आंसर है ये सीकर का है। यह होली के अवसर पर किया जाने वाला शेखावाटी क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है और इस यह केवल पुरुषों के द्वारा किया जाता है। आ, इसमें ताल, सुर और नृत्य का समन्वय देखने को मिलता है और यह नृत्य समाज की एकता का सूत्रधार माना जाता है। तो होली के दिन लोग प्रसाद चढ़ा जाने के बाद या डांडा रोपे जाने के बाद इस नृत्य को खुले मैदान में सामूहिक उत्साह के साथ आरंभ करते हैं। और इसमें ये सीकर में ही नहीं बल्कि झुंझुनू, चूरू, रामगढ़, सुजानगढ़ आदि शेखावाटी क्षेत्रों में विशेषकर रूप से किया जाता है। और यह एक प्रकार का स्वांग नृत्य है, अर्थात जो नाचने वाले होते हैं वो या तो शिव पार्वती, सीताराम, शिकारी, साधु आदि का रूप धारण करके नृत्य करते हैं। हमारा सातवां क्वेश्चन है, मुर्रा नस्ल की भैंस के लिए निम्न में से किस स्थान पर प्रसिद्ध मेला लगता है? तो इसका आंसर है बहरोड में, यह अलवर जिले में आता है। और हम जानते हैं देश में पशु गणना हर पाँच साल में की जाती है। जो इस बार बीसवीं पशु गणना की गई थी वो 16 जुलाई 2017 से प्रारंभ हुई थी और अंतिम आंकड़े इसके 16 अक्टूबर 2019 को जारी किए गए थे। और यह पहली डिजिटल पशु जनगणना थी। कोरोना के चलते इसको डिजिटली किया गया। और हम जानते हैं राजस्थान का भैंस के मामले में देश में दूसरा स्थान है। और यही भैंस की कुछ प्रमुख नस्लें हैं, जैसे कि जाफराबादी, मुर्रा, सूरती, मेहसाणा। मुर्रा नस्ल की भैंस श्रेष्ठ मानी जाती है दुग्ध उत्पादन की दृष्टि से।
हमारा आठवां क्वेश्चन है, सब सर्वाधिक पशु घनत्व वाला जिला है। तो इसका आंसर है दौसा। तो दौसा में सबसे अधिक पशु जनगणना, पशु घनत्व होता है। पशु घनत्व क्या होता है? यह एक सौ छियासठ प्रति वर्ग किलोमीटर में पशुओं की संख्या ही पशु घनत्व कहलाती है। तो सबसे ज़्यादा दौसा में है, फिर उसके बाद राजसमंद, फिर डूंगरपुर में, और न्यूनतम जैसलमेर, बीकानेर और चूरू में आता है। हमारा नौवां क्वेश्चन है, गोटा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका आंसर है खंडेला। यह सीकर जिले में आता है और यहाँ पे गोटा उद्योग के लिए फेमस है। गोटा उद्योग मतलब जो वस्त्रों पर कढ़ाई वगैरह की जाती है वो गोटा उद्योग होती है, और तो ये इसी गोटा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। हमारा दसवां और आखिरी क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो इसका आंसर है झुंझुनू। और साथ ही याद रखने वाली बात यह है कि सबसे अधिक पुरुष साक्षरता दर झुंझुनू में है और सबसे अधिक महिला साक्षरता दर कोटा में है। तो बस ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।